Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों आज के वीडियो में reasoning के क्वेश्चन हैं और सभी चैप्टर से क्वेश्चन लिए गए हैं, ठीक है। एक एक क्वेश्चन सभी चैप्टर से है, तो आप ये वीडियो पूरा देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, बी एच का रिलेशन 14 से है तो एक्स टी का रिलेशन किस संख्या से होगा? ऐसे प्रश्नों को करने के लिए हमको यह मालूम होना चाहिए कि कौन सा अल्फाबेट कितने नंबर पे आता है। जैसे मैं वी की बात करूं तो वी आता है 22 नंबर पे और मैं एच की बात करूं तो एच आता है 8 नंबर पे। ए से लेके जेड तक 26 अल्फाबेट होते हैं, उनमें से कौन सा अल्फाबेट कितने नंबर पे आता है ये आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब यहां पे वी एच का रिलेशन 14 से है, वी मेरा 22 पे आता है, एच 8 पे आता है। अगर मैं 22 में से 8 को माइनस कर दूं, इन दोनों का अंतर कर दूं तो कितना आएगा? 22 में से 8 को माइनस करेंगे 14 ही तो आएगा। बिल्कुल ऐसे ही ये मेरे पास x है, x कितने नंबर पे आता है? 24 नंबर पे, और ये t है, t आता है मेरा 20 नंबर पे। यहां भी दोनों का अंतर करते हैं तो 24 में से मैं 20 को घटा दूंगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा? 4 आ जाएगा। तो इसका मतलब डी ऑप्शन मेरे प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। यहां पे कौन सी संख्या आ जाएगी? 4 आ जाएगी। क्लियर हुआ सभी को प्रश्न? चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, गलत संख्या ज्ञात कीजिए। 56, 72, 90, 110, 132, 150 में कोई संख्या एक गलत है, वही हमें पता करनी है। चलिए अगर मैं यहां पे देखूं कि 56 से मेरा 72 हो गया तो 56 में कितना जोड़ेंगे 72 हो जाएगा। आप बोलेंगे सर 16 जोड़ दीजिए। फिर 72 से 90 हो रहा है तो 72 में हम 18 जोड़ेंगे तो 90 हो जाएगा। चलिए सिंपल है। अब 90 से 110 हो रहा है तो 90 में 20 जोड़ देंगे 110 हो जाएगा, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। अब 110 से 132 हो रहा है तो 110 से 132 कब होगा? जब आप 110 में 22 जोड़ देंगे तो 132 हो जाएगा। अब 132 से हो रहा है 150, तो यहां पे देखिए 16 से 18 हो गया, 2 जोड़ा गया, 18 से 20 हो गया, 2 जोड़ा गया, 20 से 22 हो गया, 2 जोड़ा गया, तो यहां भी 22 में 2 जोड़ेंगे, इसका मतलब यहां पे 24 जोड़ा जाएगा। तो 132 में आप 24 जोड़ेंगे तो जोड़िए 132 में कितना 24, तो कितना आ जाएगा 2 और 4 6, 3 2 5 और 1 6, 156 आना चाहिए और आ कितना रहा है 150। तो यही संख्या हमारी गलत है। गलत संख्या आप कह रहा है ना, तो यही संख्या हमारी गलत है 150। डी ऑप्शन इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, विषम संख्या को चुनिए। जो चार ऑप्शन दिए गए हैं हमारे पास, इसमें से कोई एक संख्या विषम है, वही हमें पता करना है क्या है, वही विषम संख्या का हमें पता लगाना है। तो देखिए संख्याओं में जोड़ना घटाना कुछ भी करना रहे, लेकिन तरीका सेम रहेगा। चारों ऑप्शन में तरीका सेम अपनाना है। जो तरीका आपने पहले ऑप्शन में लगाया वही दूसरे में लगाएंगे, वही तीसरे में और वही चौथे में, ठीक है। चारों ऑप्शन में एक ही तरीका लगाना है और तब पता चलेगा कि कौन सी संख्या विषम है। देखिए पहले ऑप्शन से स्टार्ट करता हूं। अगर मैं पहली संख्या और तीसरी संख्या को जोड़ देता हूं, यानी कि प्लस कर देता हूं, तो पहली संख्या और लास्ट वाली संख्या को मैंने जोड़ा तो 3 मिला मुझे।
अब बीच वाली संख्या बची अंदर अंदर वाली, इनको भी मैं जोड़ देता हूं, तो सात और चार को मैं जोड़ूंगा तो ये ग्यारह मिल जाएगा। इनको जोड़ा तो तीन, इनको मैं जोड़ा ग्यारह। चलिए दूसरा ऑप्शन आ जाइए, यहां पे भी सेम लॉजिक लगाएंगे, पहली और तीसरी संख्या को जोड़ेंगे तो चार और पांच को जोड़ेंगे नौ हो जाएगा, फिर अंदर वाली संख्याओं को जोड़ेंगे छह और तीन को जोड़ेंगे तो ये भी नौ, दोनों का नौ नौ आया। चलिए यहां पे भी वही तरीका इस्तेमाल कीजिए, पहली और लास्ट वाली संख्या को जोड़िए, पांच और नौ को जब आप जोड़ोगे तो चौदह, अब अंदर अंदर वाली संख्या को जोड़िए, आठ और छह ये भी चौदह। चलिए यहां पे भी वही तरीका लगाइए, पहले पहली और लास्ट वाली को जोड़िए, सात और छह को जोड़ूंगा तो तेरह, अब अंदर वाली को जोड़िए, नौ और चार को जोड़ेंगे तो ये भी तेरह। अब विषम संख्या कौन सी, देखो यहां पे सभी का दोनों का नौ नौ आया सेम आया, यहां चौदह चौदह आया सेम आया, यहां तेरह तेरह आया सेम आया, लेकिन जो पहला ऑप्शन है ना उसका अलग आया है, एक का तीन एक का ग्यारह, तो यही हमारा विषम हो जाएगा, यही हमारा अलग है, पहला ऑप्शन हो जाएगा सही जवाब। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कितने त्रिभुज हैं। ये जो आकृति आपके पास दी गई है इसमें पूछ रहा है कितने त्रिभुज हैं, ठीक है, कितने त्रिभुज हैं। तो चलिए ऐसा प्रश्न अगर आपको दे दिया जाए तो उसे आप कैसे करेंगे, चलिए मैं आपको तरीका बताता हूं। सबसे पहले ना आप ये वाला ये वाला सॉल्व करेंगे, ये वाली आकृति, ठीक है, ये वाली आकृति आप पहले सॉल्व करेंगे। तो चलिए इसको कैसे सॉल्व करते हैं, ये वाली आकृति, चलिए मैं आप एक छोटा सा बना के समझा देता हूं तो आपको मालूम हो जाएगा, ठीक है, कैसे सॉल्व करना है। छोटा सा बना के समझा देता हूं। ये बिल्कुल ऐसा ही है ना, ये वाला एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, बिल्कुल सेम है ना। तो चलिए हम क्या करते हैं ऐसे प्रश्न में क्षैतिज रेखा को गिनते हैं। जो पहली क्षैतिज रेखा है ना, इस पे कितनी रेखाएं आ रही हैं, एक दो तीन चार, चार खाने बन रहे हैं ना, तो इनको चारों को जोड़ेंगे, चार और तीन सात, सात और दो नौ और एक दस, तो इस वाली आकृति में ना दस त्रिभुज बनेंगे। ये वाली आकृति में ना, ये वाली आकृति दस त्रिभुज बनाएगी, दस। अब आप इस आकृति को ऐसे घुमा दें तो ये वाली आकृति, ये वाली आकृति और ये वाली आकृति बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम है कि नहीं, तो ये वाली आकृति भी दस बनाएगी और ये जो आकृति है ये वाली, ये वाली भी बिल्कुल सेम है भाई, बिल्कुल सेम है, तो ये वाली भी दस बनाएगी। तो टोटल कितने बन गए अभी तक, दस और दस बीस और दस तीस, अभी तक तीस त्रिभुज बन गए, ठीक है ना। दस इस वाली ने बनाए, सेम आकृति ये है, ये भी दस बनाएगी, सेम आकृति है, ये भी दस बनाएगी, तो टोटल अभी तक तीस बन गए। अब देखिएगा अंदर आ जाइए, अंदर जब आएंगे ना तो आप देखो एक ये हो गया, एक ये हो गया, दो हो गया ना, देखो एक ये वाला हो गया और एक ये वाला, दो हो गए और एक दोनों को मिलाकर बनेगा तीन। तो ये वाली आकृति होती है तीन बनाती है, तो ये वाली भी तीन बनाएगी और ये वाली तीन, तो कितने हो गए, नौ हो गए, नौ ये हो गए। नौ होने के बाद में अब मैं यहां पे जो गिना रहा हूं वो याद रखना, अभी मैंने ये बड़ा वाला त्रिभुज नहीं गिना और अभी मैंने ये वाला त्रिभुज भी नहीं गिना, गिना है क्या, नहीं गिना, बड़ा वाला भी नहीं गिना और ये वाला भी नहीं गिना, तो इनको गिन लेते हैं। एक बड़ा वाला हो गया और एक ये वाला हो गया, दो हो गए, तो मैं यहां पे दो और ऐड कर देता हूं, ठीक है। चलिए अब कौन से बचे, एक दो तीन, चार, छोटे छोटे चार है ना। उसके बाद में एक ये बड़ा वाला हो जाएगा पांच। कितने हो गए भैया? पांच हो गए अभी तक, यहां तक पांच हो गए, नहीं पांच हो गए। अब कौन सा बच रहा है? अब इसमें कौन सा त्रिभुज बच रहा है जो हमने अभी तक काउंट नहीं किया है? ठीक है, चलो कितने हो गए? तीस और नौ उनतालीस, उनतालीस में दो जोड़ेंगे इकतालीस, इकतालीस में पांच जोड़ेंगे छियालीस। तो इसका मतलब इस आकृति में छियालीस त्रिभुज हैं। सभी काउंट कर लिए, ये बड़े वाले भी हमने काउंट कर लिए, ये वाले भी काउंट कर लिया बड़ा वाला, ये तीन तीन बना रहे थे, ये एक एक बना रहे थे और एक बड़ा वाला मिलके सारे काउंट कर लिए। तो मतलब छियालीस त्रिभुज हैं इस आकृति में। ये प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अब यहां पे जो आकृति दी गई है इसमें हमें बताना है कितने त्रिभुज हैं। ठीक है, कितने त्रिभुज हैं। सबसे पहले हम जो स्टार्ट करेंगे ना वो इस वाले ब्लॉक से स्टार्ट करेंगे, ये वाला। तो इसमें देखिए एक छोटा वाला ये हो गया, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, चार त्रिभुज हो गए ना। तो चार त्रिभुज हो गए ना, तो चार का दोगुना कर दो आप, मतलब आठ त्रिभुज हैं इसमें। अब आठ कैसे हैं ये मैं आपको गिनाऊंगा। चार तो ये छोटे छोटे हो गए, अब बनेंगे दो को जोड़ के, देखो एक ये वाला और एक ये वाला, दोनों को जोड़ दो, एक ये बन गया, ऐसे ही एक इधर साइड में बन गया, दो हो गए ना। अब एक ये वाला हो गया और एक इधर साइड का, तो चार हो गए, चार सिंगल सिंगल वाले, चार डबल वाला, आठ हो गए। तो जब इस वाले में आठ बनेंगे तो भैया देखो इस वाले में आठ बनाए ना, ये वाले में आठ बनाए, तो आठ ये वाला भी बनाएगा, आठ ये वाला भी बनाएगा। एक दो तीन चार, चार का दो गुना आठ, एक दो तीन चार, चार का दो गुना आठ, और एक दो तीन चार, चार का दो गुना आठ, ये बनाएगा। अभी ये पूरे नहीं हुए, पूरे अभी तक नहीं बने। देखो आठ और आठ सोलह, आठ या चौबीस, आठ चौके बत्तीस, यहां तक कितने हो गए भैया? बत्तीस हो गए। अब इसमें देखो जितने जोड़ी मिलेंगी, जितनी जोड़ी मिलेंगी उतने आपके और त्रिभुज बनेंगे। देखो ये वाला ब्लॉक और ये वाला ब्लॉक जोड़ रहा है, जुड़ रहा है बीच में नहीं, तो ये दो पॉइंट है ना, ये दो त्रिभुज और बनाएंगे। कैसे बनाएंगे देखो, यहां से ये वाला ऐसे बनेगा एक, है ना, और यहां से ये वाला ऐसे बनेगा एक, दो हो गए ना, दो हो गए। अब ये वाली जोड़ी भी बना रही है भाई, ये वाली भी जोड़ी बना रही है, यहां से ऐसे करके एक ये हो गया और एक ये हो गया, दो ये हो गए, तो दो इधर बने तो दो इधर, चार हो गए ना, तो चार मैं जोड़ लेता हूं, ठीक है, चार जोड़ लिया। अब यहां पे देखो ये वाली जोड़ी और ये वाली जोड़ी भी बना रही है, यहां से देखो ऐसे करके एक ये बनेगा, बन गया एक, है ना, एक, और एक ये बनेगा, दो बन गए ना, दो इसमें और जोड़ लूं। अभी देखो इसमें एक त्रिभुज और बन रहा है जो अभी तक शायद आपकी नजर नहीं पड़ी, मैं आपको बताता हूं। इस वाले पॉइंट से स्टार्ट करो, ये वाला ऐसे बन गया एक, तो इसमें एक और बन रहा है, तो बत्तीस चार छत्तीस दो अड़तीस और एक उनतालीस, तो इसमें कितने त्रिभुजों की संख्या है? उनतालीस। सी ऑप्शन हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है लॉजिकल का रिलेशन चौदह से है तो पिक्चर का रिलेशन किस संख्या से रहेगा? बहुत अच्छा सवाल। ऐसे सवाल को करने से पहले इनको आप काउंट कर लें, एक दो तीन चार पांच छह सात, कितना है? सात, वो सॉरी चार नहीं सात है।
अब बनाना चौदह है, सात से चौदह कैसे बनेगा? अगर आप सात का दो गुना कर दें तो चौदह बन जाएगा। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, ये भी सात है। जब यहां दो से गुना किया तो यहां भी दो से गुना कर दो तो ये भी चौदह बन जाएगा। देखो बी ऑप्शन में दिया गया है। अगर आप इस प्रश्न को ऐसे करोगे, सबको नंबरिंग करोगे, एल बारह नंबर पे आता है, ओ पंद्रह पे, इस तरीके से सभी को करोगे तो नहीं हो पाएगा। यह तरीका भी होता है। तो अगर आपने प्रश्न को अभी तक लाइक नहीं किया हमारा वीडियो तो लाइक करें, और यदि शेयर नहीं किया तो शेयर कर दें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।